पश्चिम बंगाल में एक बार फिर से TMC का परचम लहराया है। बंगाल चुनाव में राजनीतिज्ञ ममता बनर्जी की जीत से विपक्ष को ऑक्सीजन मिलता नजर आया है। कई राज्यों में गैर बीजेपी पार्टियों की सत्ता खिसकने के बाद बंगाल में भी कयास लगाए जा रहे थे कि शायद बीजेपी इस बार बंगाल की सत्ता अपने नाम कर ले, मगर बंगाल की जनता ने दीदी को एक बार फिर सत्ता सौंप दी है। ममता की इस जीत से उनका राजनीतिक कद भी बढ़ा और विपक्ष के एक छत्र नेता के तौर पर उनकी दावेदारी मजबूत हुई। वहीं इनकी इस जीत पर लोगों ने कई तरह की बातें कही हैं, लेकिन बॉलीवुड स्टार Mithun Chakraborty ने कुछ ऐसी बात कह दी कि जिसे सुनकर आप भी यकीन नहीं कर पाएंगे। तो चलिए जानते हैं कि आखिरकार मिथुन ने ममता की जीत पर ऐसी क्या बात बोल दी। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। साथ ही आपके फेवरेट एक्टर Mithun Chakraborty के लिए एक लाइक तो बनता है। तीसरी बार पश्चिम बंगाल का चुनाव जीतकर राजनीतिज्ञ ममता ने साबित कर दिया कि राज्य में उनसे लोकप्रिय नेता कोई और नहीं। जी हां, बंगाल विधानसभा चुनाव के लिए रविवार को हुए मतों की गणना में ममता बनर्जी के नेतृत्व वाली तृणमूल कांग्रेस ने एक बार फिर से राज्य में जीत दर्ज की है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, गृह मंत्री के साथ साथ कई केंद्रीय नेताओं को चुनाव प्रचार के लिए उतारा गया था, लेकिन उसे हार का सामना करना पड़ा। साल 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद ममता बनर्जी द्वारा कुछ नई योजनाओं की शुरुआत की गई थी, जिसका असर विधानसभा चुनाव में देखने को मिला। साल 2016 के विधानसभा चुनाव में भारी जीत के तीन साल बाद तृणमूल कांग्रेस को 2019 के लोकसभा चुनाव में झटका लगा था। बीजेपी ने 40 प्रतिशत से अधिक वोट लाकर 40 में से 18 सीटों पर जीत दर्ज कर ली थी। बीजेपी से मिली चुनौती के बाद तृणमूल कांग्रेस ने कई कल्याणकारी योजनाओं की शुरुआत की, जिनमें दुआरे सरकार और दीदी के बोलो योजना ने इस चुनाव में काफी प्रभाव डाला। दीदी के बोलो योजना के तहत शिकायतों को लोग फोन के माध्यम से सीधा मुख्यमंत्री तक पहुंचा सकते हैं। इसके अलावा भी पिछले एक दशक में तृणमूल कांग्रेस ने रूपाश्री, कन्याश्री और साबुत साथी जैसी कई योजनाओं की शुरुआत की, जिससे गरीबों के बीच आर्थिक लाभ देखने को मिला। बीजेपी की तरफ से इन योजनाओं में भ्रष्टाचार के मुद्दे उठाए गए, लेकिन मतदाताओं पर इसका अधिक असर नहीं देखने को मिला। जमीन पर दो चीजें स्पष्ट थी। सबसे पहले तृणमूल ने लोगों के लिए योजनाओं को और अधिक सुलभ बनाने पर ध्यान केंद्रित किया। साथ ही दुआरे सरकार और दीदी के बोलों ने पार्टी को ये जानकारी दी कि वो कहाँ गलत हो रहे थे। ममता बनर्जी की इसी अच्छाइयों को देखते हुए इस बार भी इन्हें बंगाल चुनाव में लोगों ने जिताया है और इनकी इस जीत पर मिथुन ने एक चौंकाने वाली बात कही है। उन्होंने कहा कि आखिर ममता बनर्जी मेरी ही तो बहन है, जीतना तो कंफर्म था ही और आगे भी जीतती रहेंगी। मेरी उम्मीद है कि मेरी बहन जीतकर लोगों की खूब मदद करेंगी, साथ ही लोगों के दिलों में राज करेंगी। भगवान मेरी बहन के साथ हमेशा रहे ताकि वो आगे भी इस तरह लोगों की मदद करती रहे और बंगाल चुनाव में हमेशा जीतती ही रहे। मैं बस यही चाहता हूँ कि ममता हमेशा सच का ही साथ दे। वेल, मिथुन की इस बयान से ममता बनर्जी काफी खुश हैं, क्योंकि ममता भी मिथुन को अपना भाई मानती हैं। वेल, तो राजनीतिज्ञ ममता बनर्जी की इस जीत पर आपका क्या कहना है? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही एंटरटेनमेंट जगत से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।